Hello to all of you. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी CHSL Mains और CGL Pre के एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा नज़दीक आ गए हैं और आप सभी को पता होगा कि अभी जो टाइम है हमारा वो MOCK TEST लगाना है मेनली। तो मैंने क्या करा है कि एक MOCK TEST SERIES जो है मैं खुद भी लगाऊंगा और आप लोगों को भी जो है मैं सजेस्ट करूंगा जो मॉक्स लगाने के लिए। तो उससे ये रहेगा कि हम एक अपना कंबाइंड Rank List जो है निकाल पाएंगे, जिससे ये पता लग जाएगा कि हाँ भाई जो कंपटीशन में हमारे साथ बैठ रहा है, जो एक्चुअल में जैसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स होते हैं वहाँ पे थोड़ी फेक एंट्रीज भी होती हैं, ठीक है, लेकिन हम जो Rank List मैं निकालूंगा उसमें ज़्यादातर जो है स्टूडेंट रहेंगे जेन्युइन और मेनली अच्छे कैंडिडेट्स हैं जिनका सिलेक्शन हो चुका है और जो अभी सिलेक्शन लेंगे भी, जहाँ पे मेरे को चांसेस ज़्यादा लगते हैं बच्चों के। तो एक तरीके से हमारा ये रहेगा कि कंपटीशन पता लग जाएगा कि कैसे चल रहा है चीज़ें, ठीक है। और नॉर्मली हम सब मॉक्स तो लगा ही रहे, तो इस वजह से मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर हम जो है एक साथ कंबाइंड होके जो है MOCK TEST SERIES start करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है, मेरे हिसाब से। बाकी आपका जैसा भी है मन रहे वो वीडियो देखने के बाद आप बता देना कमेंट बॉक्स में। और ये मेनली हमारा 2024 के लिए रहेगा, ठीक है। अगर मैं अपनी बात बताऊं तो मेरी AIR 416 आई है CHSL 2023 में, और अभी मैंने CHSL 2024 का भी फॉर्म भरा हुआ है ताकि मेरे को थोड़ा अच्छा डिपार्टमेंट और लोकेशन मिल जाए, ठीक है। वैसे अभी तक मेरी ज्वाइनिंग नहीं हुई है, इस वजह से मैंने 2024 का भी CHSL दे रखा है प्री, और एक्सपेक्टेड ये है कि भाई मेरा मेंस मतलब जो है प्री क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और CGL Pre तो दूंगा ही दूंगा मैं, तो इस वजह से मैं भी मॉक्स लगाऊंगा और मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। तो अगर मैं बात करूँ एक्सपेक्टेड डेट की, तो एक्सपेक्टेड डेट में CHSL Mains का जहां तक मुझे ऐसा लगता है, अनुमान लगाया मैंने, सितंबर लास्ट या अक्टूबर मिड के बीच में हो सकता है, ठीक है। CGL Pre की अगर बात करूं तो सितंबर मिड और अक्टूबर स्टार्टिंग के बीच में हो सकता है। अब ये मैंने एक्सपेक्टेशन कैसे रखी है, तो मैंने 2023 को देखते हुए रखा है। अगर मैं 2023 में बात करूं CHSL की, CHSL की, तो इसका जो प्री हुआ था ये हुआ था अगस्त को, और 19 अगस्त के करीब जो है लास्ट खत्म होके आंसर की आई थी, ठीक है, मतलब इसी के आसपास। और इसका जो मेंस हुआ था वो हुआ था 2 नवंबर को। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सितंबर अक्टूबर लगभग से लगभग ढाई महीने में हो गया था ये हमारा मेंस, ठीक है। CGL की अगर बात करूं तो सीजीएल प्री की अगर मैं बात करता हूँ, जो फॉर्म निकले थे सीजीएल प्री के 2023 के, वो निकले थे फॉर्म अप्रैल में और एग्जाम हुआ था जुलाई में, ठीक है। मतलब मई, जून और जुलाई मिड से स्टार्ट हुआ था, तो इसमें भी ढाई महीने मान लो। तो उस हिसाब से अगर मैं वैसे बोलूं कितना टाइम लग सकता है, तो सीजीएल प्री का, क्योंकि एसएससी ने खुद जो दे रखा है वो दे रखा है सितंबर अक्टूबर, तो हम उसी की डेट को लेके चलते हैं। लेकिन अभी एसएससी ने CHSL Mains का क्लियर नहीं करा है, तो मैं ढाई महीने मान के चल लेता हूं। तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो एग्जाम हुआ है वो 10 जुलाई तक हो गया है, 10 जुलाई से अगस्त सितंबर, तो इसलिए मैंने सितंबर लास्ट और अक्टूबर मिड रखा है, ठीक है। तो ये मेरा अनुमान है, बाकी हो सकता है कि इससे बाद हो सके, ठीक है। इससे पहले मेरे को लगता है कि बहुत मुश्किल है कि इससे पहले हो पाएगा एग्जाम, ठीक है। कम से कम इतना तो टाइम लगता ही है एसएससी को, क्योंकि वो रिजल्ट निकालेगा, फिर उसके बाद फिर जो है स्टेटस वगैरह आते हैं, एडमिट कार्ड वगैरह, ठीक है, तो इतना टाइम लगता है। अब आगे बात करते हैं कि हम मॉक जो है, हाँ, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो एक्सपेक्टेड डेट है वो हमने बता दिया। इसके अकॉर्डिंग हमारे पास जो अगस्त मंथ है, अगस्त 2024, ये हमारे पास क्रूशियल मंथ है। इसमें हम अच्छे से अपने प्रिपरेशन रखेंगे ताकि हमें रिवीजन का टाइम जो है लास्ट में मिल सके। तो इस वजह से मैं अगस्त में एक तरीके से, क्योंकि सबका सिलेबस वगैरह भी कंप्लीट हो चुका है, और इस वजह से मैं मॉक टेस्ट देने के लिए बोल रहा हूं आप लोगों को। मॉक किस किस प्लेटफॉर्म से लगाना है, तो मेनली सारे बच्चों को पता ही होगा जो मॉक में लग गए हैं पहले से ही। OLIVEBOARD के लाइव मॉक्स आते हैं वो जो कि फ्री है, RBE के लाइव मॉक्स ये भी फ्री है, पंडित के लाइव मॉक्स ये भी फ्री है, और TestBOOK के फुल मॉक। मेरे हिसाब से TestBOOK की जो आ, पास है, normal pass, not pass pro, ठीक है, TestBOOK पास ऑलरेडी सबने ले रखा है, ठीक है, पहले से ही, और कईयों के पास आ, तीन साल का भी है, पास प्रो भी है, उसके बेसिस पे वो प्रीवियस ईयर भी लगाते हैं। तो ये मेरे पास, मेरे को लगता है कि ऑलरेडी सबके पास होगा, तो इस वजह से मैं TestBOOK यहाँ पे फुल मॉक रख रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये तीनों फ्री है, ये तीनों फ्री मॉक है, ठीक है, और ये पेड मॉक है। अब शेड्यूल हमारा क्या रहेगा, तो देखो मैंने ये शेड्यूल जो बनाया है ये मैं अपने अकॉर्डिंग बनाता हूँ, मतलब मैं जिस हिसाब से सोचता हूँ उस हिसाब से मैंने ये रखा है। बाकी हो सकता है कि किसी को इसमें कुछ बदलाव करने हो तो वो अपने बेसिस पे इंडिविजुअली कर सकता है, ठीक है।
तो मैंने यहाँ पर क्या करा है, क्योंकि हमारे पास प्लेटफॉर्म्स हैं और उनके मॉक्स भी आ रहे हैं और हमें मॉक्स लगाने भी है, साथ में रिवीजन भी करना है, इसीलिए मैंने ऑल्टरनेटिव वीक्स में लगा लिया है, ठीक है। वीक वन और वीक टू यही हम चीज रिपीट करेंगे, मतलब पहले हम वीक वन में ये चीज फॉलो करेंगे, वीक टू में हम ये वाला फॉलो करेंगे, फिर जब वीक थ्री आ जाएगा तो दोबारा से हम ये वाला फॉलो करेंगे, फिर वीक फोर आएगा तो हम ये वाला फॉलो करेंगे, तो ऑल्टरनेटिव ये चलता रहेगा। क्या है देखो, मंडे को हमारा रहेगा रिवीजन का, ठीक है, मतलब जो हमने मॉक्स लगाए होंगे उसको हमें रिवाइज करेंगे, जो हमारे नोट्स होंगे, जो हमारे पर्टिकुलरली हमने मॉक में से देखा होगा कि भाई हमारी ये चीज़ छूट रही है, ये कॉन्सेप्ट हमारा रहता है, तो वो सारा कुछ जो हम नोट करेंगे उसको हमें रिवाइज करना है। साथ ही साथ अपना जो एनालाइज होगा, एनालिसिस होगा मॉक्स का, वो भी आप कर सकते हो यहाँ पे। ट्यूसडे को CHSL Mains का OLIVEBOARD पे लाइव आता है, वो आपको लगाना है, हमने लगाना है, ठीक है। वेडनेसडे को CHSL Mains का जो TESTBOOK का अपना मॉक है वो देना है। मैं बता दूंगा कि कब कौन सा मॉक देना है अपने Telegram Channel पे, तो अभी आगे उसकी बात भी करेंगे। तो थर्सडे को CHSL Mains का RBE live mock लगाना है हमें, ठीक है। फ्राइडे को रिवीजन है, मतलब हमें ये तीन दिन जो है ये CHSL Mains के लगाने हैं। अब यहाँ पर कोई बच्चा जो है बोलेगा कि हाँ भाई मेरा जो है CHSL pre मैंने दिया लेकिन मेंस में नहीं बैठ सकता मैं, मतलब मेरे इतने मार्क्स नहीं आ पा रहे कि मैं मेंस में बैठूं। और कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने फॉर्म ही नहीं भरा होगा CHSL का, वो सिर्फ CGL की तैयारी कर रहे होंगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप CHSL Mains के मॉक लगाओगे, आपको भी पता है कि ऑलरेडी पैटर्न सेम है CGL और CHSL Mains का, ठीक है, बस पांच दस क्वेश्चंस का फर्क है, खासकर तुम्हारा इंग्लिश और जीएस में। तो ऑलरेडी सारी चीजें जब सेम ही है तो हम चाहे CHSL या CGL का मॉक लगाएं मेंस का, आप कम से कम ये तो लगा सकते हो ना कि हाँ भाई आप CGL pre clear कर रहे हो तो आप CGL Mains से तो बैठोगे ही बैठोगे, तो उसके पहले ही मॉक लगा सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई बच्चा अपनी तरफ से चेंज करना चाहे CGL mock के लिए तो वो लगा सकता है, ठीक है। लेकिन हाँ गूगल फॉर्म फिर आपको उसके लिए फिल नहीं करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से CHSL Mains mock लगा लोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। फ्राइडे को रिवीजन रहेगा हमारा, तो मैंने दो दिन यहाँ पे वीक में रिवीजन का रखा है, ठीक है। सैटरडे को हमें क्या करना है, सीजीएल प्री का ओलिव का मॉक लगाना है और संडे को सीजीएल प्री का RBE का मॉक लगाना है। वीक टू में सारी चीजें सेम है, बस यहाँ पे संडे को सीजीएल प्री पंडित के मॉक हमें लगाने हैं, ठीक है। बाकी सारी चीजें एज अ सेम रहेंगी। हाँ एक और चीज, वेडनेसडे को यहाँ पे मैंने सीजीएल का मेंस का मॉक रख दिया है, क्योंकि TESTBOOK पे CHSL के जो मेंस के मॉक है वो अभी ज्यादा लाइव नहीं कर रखे उन्होंने, तो इस वजह से हमें सी, सी, CHSL के मॉक्स जो है ज्यादा नहीं मिलेंगे, सीजीएल मेंस के मॉक लगाने हैं यहाँ पे हमें, ठीक है।
तो ये चीज़ रहेगा हमारा। अब बात करते हैं Rank List की। तो मैं आपको डेली जो है जब भी मॉक लगाना होगा तो मैं आपको अपने Telegram Channel पे, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसमें मैं बता दूंगा कि ये मॉक लगाना है। मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा कि हाँ भाई ये मॉक लगाना है, और आपको गूगल फॉर्म शेयर कर दूंगा जो कि आपने उस दिन छह बजे तक फिल कर देना है, ठीक है। और साढ़े छह बजे तक आपको जितने भी स्टूडेंट्स हमारे पार्टिसिपेट करेंगे गूगल फॉर्म में, उसका Rank List आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख लेना कि आप कहाँ पे लाइक कर रहे हो और आपसे आगे कितने और स्टूडेंट्स हैं जो हमारे ग्रुप में खुद ही है, ठीक है। क्योंकि मेनली हमारा जो कंपटीशन होता है वो हमारे आसपास से ही होता है, ठीक है। और अपने आप में सुधार करने की हम कोशिश करेंगे कि हाँ भाई जो दूसरा बंदा लेके आया है हम उससे भी बात करेंगे, उससे भी डिस्कस करेंगे कि उसने ऐसा क्या जो है एक्स्ट्रा करा जिसकी वजह से उसके मार्क्स इतने हो आ रहे हैं, ठीक है। तो वो सारी चीजें जो है डिस्कस करेंगे अपने ग्रुप में। और मॉक टेस्ट डिस्कशन तो हमारा चलेगा सात बजे के बाद, ठीक है। याद रखना कोई भी बंदा सात बजे से पहले मॉक्स के जो क्वेश्चंस हैं वो शेयर ना करे ग्रुप में, जिससे कई बच्चे होते हैं कि वो हो सकता है कि बाद में मॉक्स लगा रहे हो आपके और उन्हें पहले से ही पता लग जाए क्वेश्चन, तो फिर वो थोड़ा सा चीटिंग सा लगता है, ठीक है। तो इस वजह से हमें जो है सात बजे के बाद मॉक्स को डिस्कस करना है। टाइम टू टाइम सजेशंस, भाई अब जो मैंने इतने साल लगाए हैं तैयारी के और मैंने जो सिलेक्शन लिया है, आपको मेरी एक्सपर्टीज, मतलब जो भी आपको मेरे सजेशंस है कि भाई मॉक्स में कैसे मार्क्स इंक्रीज करना है और किस हिसाब से एनालाइज करना है मॉक्स को, और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्या इग्नोर करने वाली चीज़ें हैं जो कि नहीं पूछ सकता एसएससी लेकिन मॉक्स में आ रहे हैं, ठीक है। और कोशिश करूंगा कि मैं शॉर्ट सॉल्यूशन जो है वो आप लोगों को, अ, लिख के सेंड कर दूं, जो भी आप क्वेश्चंस वगैरह पूछोगे, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें जो है हम अपने ग्रुप में जो है, अ, बात कर लेंगे, डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मेरे को बतानी थी, और बाकी आपकी कुछ सजेशंस हो या आप कुछ बताना चाहो चीज़ों को लेके कि हम क्या और बेटर कर सकते हैं, तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है। और Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट्स को अगर आप ऐड करोगे तो आपका ही फायदा है, जिससे आपको ही अपना कंपटीशन पता लगेगा, ठीक है।